अगर हमारा इंटेंट हो उस चीज़ को कि यार मैं करके रहूँगा इस बुक को, कैसे भी करूँ, समझ के करूँगा और समझ लूँगा। दोस्तों कैसे हो आप सब? देखिए आज का वीडियो का थंबनेल आपने देखा होगा, 20 की उम्र में सरकारी नौकरी, जो कि शायद सपना होता है बहुत सारे लोगों का, और या कुछ लोग तो वो सपना देखते भी नहीं है क्योंकि उस टाइम ग्रेजुएशन चल रही होती है, इंजॉयमेंट चल रहा होता है, कई सारी चीज़ों में हम इंगेज होते हैं, तो शायद उस टाइम ये सपना देखना कि मैं सरकारी नौकरी लूँ या सरकारी नौकरी की तैयारी करूँ, तो कुछ लोग तो वो भी नहीं कर पाते। तो उस उम्र में सरकारी नौकरी करना मेरे को लगता है ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है और उसके लिए बहुत सारा चीज़ें जो है वो सही होनी चाहिए, हमारा माइंड सेटअप अच्छा होना चाहिए, जो प्लानिंग्स है एग्जाम को लेके वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, हमारा जो स्ट्रॉन्ग अटेंशन है वो बहुत अच्छा होना चाहिए पढ़ाई को लेके। तो मेरी बहुत सारी चीज़ों को मैंने बहुत अच्छे से रखा उस टाइम, तो मेरे को ये कॉन्फिडेंस कैसे आया, कोई ऐसे सारी जर्नी रही, तो मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा ताकि आपको भी अगर लगता हो कि यार आपने बहुत सारी मेहनत कर ली है बट आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा या किस्मत धोखा दे रही है, ऐसा कुछ कईयों को लगता है, तो शायद उनके लिए ये वीडियो बहुत मोटिवेटिंग होगा, क्योंकि आज आपको पता चलेगा कि किस्मत से भी कैसे हम जीत सकते हैं, कि अगर हमारा इंटेंट अच्छा हो, हमने इतनी मेहनत की हो कि हम उस जगह तक पहुंच सकें। तो मैंने 20 की उम्र में सरकारी नौकरी ली, पहली बार CGL एग्ज़ाम दिया तो वो भी मैंने क्रैक कर दिया, तो और भी कई सारी मैंने सरकारी नौकरियां ली। तो कैसे इंटेंट रहा मेरा, कैसे मेरी अप्रोच रही, कैसी चीज़ों को मैंने देखा, कितना मैंने समर्पण दिया, कितना मैंने एग्जाम्स को दिया है अपनी तरफ से, कितना बेस्ट दिया है, सारी चीज़ों का डिस्कशन हम थोड़ा बहुत करेंगे। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा बट ठीक है, आपको कुछ बातें बताने में टाइम लगेगा, तो वीडियो अंत तक जरूर देखना। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना लेना। और अब चलते हैं, देखिए आज जो भी टॉपिक हम लेके आए हैं उस टॉपिक पे कि किस तरह से 20 की उम्र में सरकारी नौकरी पहले अटेम्प्ट में CGL क्रैक और ASO CSS जैसी पोस्ट कैसे मिल सकती है। तो अब शुरू करते हैं। आज चल रही थी तो भैया ने फॉर्म भर दिया था LDC एग्जाम का। पहले से मेरा टारगेट था SSC CGL exam का, मैंने सुन रखा था और मेरे यह था कि यार मेरे को OFFICER बनना है, और वो जुनून था ना मेरे में OFFICER बनने का, वो एक अलग था, क्योंकि मैं अपने आप को बहुत प्रिविलेज समझता था कि यार कब मेरी ग्रेजुएशन होगी, कब मैं CGL का फॉर्म भरूंगा। मैंने CGL का सपना तो देखा था, वो उसके लिए बहुत तड़प भी रही है मेरे में, क्योंकि मैंने वो देखा था सेकेंड ईयर में। अब सेकेंड ईयर कब खत्म हो, फिर थर्ड ईयर खत्म हो, फिर मैं ग्रेजुएशन होगी और फिर मैं एग्जाम दे पाऊंगा CGL का। तो CGL 18-19 मैंने देखी अपने सामने, उनके लिए मैं अब चाह रहा था कि यार मैं दे लूँ कैसे भी, बट ठीक है ग्रेजुएशन नहीं थी। तो उस टाइम से ही मेरे यह था कि यार CGL कब मैं दे पाऊँगा। मतलब पहली बात मेरे लिए CGL एग्ज़ाम देना भी बहुत बड़ी एक बात हो गई थी, यार CGL एग्ज़ाम देने का मौका किसको मिलता होगा और कैसे एग्ज़ाम देते होंगे लोग। तो उसके लिए भी मेरे लिए अंदर बहुत बड़ा मोटिवेशन था कि यार CGL एग्ज़ाम मैं दूंगा। तो उसके लिए 2 साल जो थे बीच में, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर जब मेरे ग्रेजुएशन के थे, वो मेरे को निपटाने थे। तो उस बीच मैं पढ़ाई कर रहा था, उसके लिए मैंने 2 बुक्स भी लाई और उन 2 बुक्स को उस टाइम क्योंकि ऑनलाइन इतना सिस्टम नहीं था तो 2 बुक्स लाया मैं, एक इंग्लिश की और मैथ्स की, एम बी पब्लिकेशन और 7300 जो आती है PYQ वाली राकेश यादव सर की। तो दोनों बुक्स को मैंने बिना कोई कि-, किसी टीचर से पढ़े, इतना जुनून था OFFICER बनने का, सच बता रहा हूँ कि बिना किसी टीचर से पढ़े उन बुक्स को केवल अपनी तरफ से ही पढ़ दिया और उन दोनों बुक्स को मैंने 5-7 बार निपटा दिया। मैंने कहा यार बर-, कुछ करना है तो कहाँ से पढ़ेंगे, ऑनलाइन वगैरह कुछ पता नहीं था कि उस टाइम ऑनलाइन इतना था भी नहीं और मेरे को उतना नॉलेज भी नहीं था ऑनलाइन का कि कोई ग्रुप्स का या चैनल्स का नॉलेज हो। तो उस टाइम मैंने क्या किया कि इन दोनों बुक्स को पाँच सात बार अपने तरफ से निपटा दिया। और क्योंकि इनमें होती बेसिक में चीज़ें ही हैं, तो अगर हम पढ़ते हैं, अगर हमारा इंटेंट हो उस चीज़ को कि यार मैं करके रहूँगा इस बुक को, कैसे भी करूँ, समझ के करूँगा और समझ लूँगा, इतना अगर हमारे अंदर कॉन्फिडेंस होगा ना तो हम कर लेंगे उस चीज़ को। तो ये कॉन्फिडेंस मेरे अंदर था, तो मैंने उन चीज़ को पाँच सात बार पढ़ा। और जब आपको पता है कि जब पाँच सात बार किसी चीज़ को पढ़ लेंगे तो हमारी चीज़ें समझ में भी आने लग जाएगी। तो बिना मैंने टॉपिक्स पढ़े मैंने क्या किया कि सारे टॉपिक्स के उस तिहत्तर सौ वाली बुक को पाँच सात बार पढ़ दिया और अम्बी पब्लिकेशन वाली बुक को भी पाँच सात बार पढ़ दिया। उसमें जो भी वोकेब थी, जो भी चीज़ें थी ना, सारी की सारी मैंने पढ़ ली। तो अब वहाँ से मैंने उस टाइम मेरा सेकेंड ईयर चल रहा था और उसी टाइम LDC की एग्ज़ाम आई और LDC की एग्ज़ाम मैंने दी। LDC की एग्ज़ाम के लिए मुझे थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ा, तो मैंने एक दो महीने पढ़ा और उसके बाद मैंने वो एग्ज़ाम दी। तो एग्ज़ाम मैंने इतना कुछ नहीं सोचा था, बट ठीक है, मेरा इंटेंट, मेरी मेहनत इतनी हो चुकी थी कि मेरा उस सिलेक्शन को ले सकूँ। तो मेरा उस एग्ज़ाम में बीस की उम्र में ही सिलेक्शन हो गया। उसके लिए और भी कई सारी चीज़ें थी जो मैंने बहुत अच्छी रखी, क्योंकि CGL सपना था और CGL मेरे को ये लगता था कि यार बहुत बड़ी एक चीज़ है, OFFICER बनना अपने लिए कितने सम्मान की बात होगी। तो उस सम्मान के लिए मैंने बहुत सारी अलग चीज़ें भी छोड़ी है। जब घर वाले कुछ प्रोग्राम में भी जा रहे थे, घूमने जा रहे थे, तो मैं कहीं नहीं जाता था। मेरा एक ही था कि यार OFFICER बनना है, न कहीं घूमने गया, न कहीं शादी है तो शादियों में खाना खाने भी मैं नहीं जाता था, आस पड़ोस में होती तो भी नहीं जाता था, ठीक है। और जैसे मान लो कि घर में कोई अगर मिठाई विठाई भी लाए हैं तो घर वाले खा रहे हैं, बुला रहे हैं कि आजा खा ले, नहीं, बट मेरा यह था कि यार पढ़ूंगा मैं पहले, जब टाइम ख़त्म होगा मेरी पढ़ाई का, जब लगेगा कि अब मैं थोड़ा सा बीच में जा सकता हूँ पाँच दस मिनट रेस्ट लेने, तब मैं जाके खा लूँगा, बट बीच में मैं पढ़ाई के नहीं उठता था। तो इतना मैं समर्पण दिखा रखा था मैंने अपनी पढ़ाई को, इतना मैं कमिटेड था अपनी पढ़ाई के लिए कि नहीं मेरे को OFFICER बनना है तो OFFICER बनने के लिए थोड़े ट्रेट होने चाहिए। चलो ठीक है कि ये सब चीज़ें अवॉइड करनी पड़ेगी अगर हमें OFFICER बनना है। तो मैंने बहुत सारी चीज़ों को ऐसे सही रखा है। साथ ही साथ जैसे मान लो कि कहीं फंक्शन में भी अगर जाना पड़ जाए मजबूरी में, तो कॉपी लेके जाता था मैं वहाँ, अपने नोट्स लेके जाता था, कोई भी सब्जेक्ट का, मैथ्स का या कोई भी एक चीज़ लेके जाता था ताकि मैं उसको वहाँ पढ़ सकूँ। तो अभी भी रिश्तेदार कहते हैं कि जब भी मैं जाता हूँ तो कहते हैं कि यार तुम लाया क्या नोट्स लाया क्या पढ़ने के लिए। तो ये चीज़ें अब खुशी भी देती हैं कि उस टाइम यार इतना समर्पण हमने दिया अपनी सफलता के लिए, अपने आप को इतना समर्पित रखा कि यार मैं पढ़ूंगा, बन के रहूँगा कुछ ना कुछ। तो वो सब चीज़ें अभी भी खुशी देती है। ये सब चीज़ें मैंने की और बीस की उम्र में ही पहली सरकारी नौकरी मैंने अचीव कर ली। उसके बाद जब हम एक जॉब ले लेते हैं तो आगे कई सारी जॉब्स की जो है वो हमारे लिए खुल जाते हैं रास्ते, और कई सारे इसलिए खुल जाते हैं क्योंकि हमारे अंदर पॉजिटिविटी आ जाती है। क्योंकि तैयारी के दौरान सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है पॉजिटिविटी, कि हम अपने आप को कितना मोटिवेटेड रख रहे हैं, कितना पॉजिटिव रख रहे हैं कि यार मैं कर लूँगा, मैं मेहनत करूँगा तो ये चीज़ें कर लूँगा, मेरे आज अगर एक सौ चालीस नंबर आ रहे हैं मैं थोड़ा और जोर लगाऊंगा तो एक सौ पचास ले आऊँगा, एक सौ साठ ले आऊँगा। ये सब चीज़ें जो है वो हमारी पॉजिटिविटी से ही आती है। अगर हम पॉजिटिव हैं अपने लक्ष्य को लेके, अगर हम पॉजिटिव हैं अपनी अप्रोच को लेके, अपनी मेहनत को लेके कि अगर मैं करूँगा, मेहनत करूँगा और ज़्यादा एफर्ट लगाऊंगा तो मैं कर लूँगा, तो आप सच में कर लोगे अगर आपके अंदर ये पॉजिटिविटी है। तो बीस की उम्र में मेरे सरकारी नौकरी आई, फिर एम टी एस नाइनटीन उस टाइम मेरा निकल गया, फिर सी एच एस एल नाइनटीन जो था उसकी भी मैंने एग्जाम दे रखी थी, तो उसमें भी जब मैं जॉब में था, ध्यान रखना मैं थर्ड ईयर में मैं जॉब में था उस टाइम, LDC वाली जॉब में मैंने एक साल की जॉब की थी उस टाइम। तो मैं एक साल जॉब में था थर्ड ईयर वाली में, तो उस टाइम थर्ड ईयर की ग्रेजुएशन के एग्जाम भी चल रहे थे और साथ में मेरा सी एच एस एल नाइनटीन का एग्जाम भी आ गया था। तो सी एच एस एल नाइनटीन का एग्जाम मैंने जॉब में रहते हुए मैंने निकाला है और उस टाइम मेरे प्री में जो स्कोर था सी एच एस एल नाइनटीन में जॉब में रहते हुए दो सौ में से एक सौ पचासी मार्क्स। क्यों आए? क्योंकि वो ऐसा नहीं था कि मैंने किसी टीचर से पूरा कोर्स कर रखा है, ऐसा कुछ नहीं था, बट मैंने इतनी मेहनत कर ली थी खुद से ही कि यार मैं कुछ ना कुछ अब तो निकालूंगा एग्जाम, इतना कॉन्फिडेंस मेरे में था। तो बीच में पढ़ाई डिस्टर्ब भी हुई थी क्योंकि जब हम एक जॉब में जा रहे होते हैं तो कई महीनों तक वहाँ सेटल होना और कई सारी चीज़ें होती है, टाइपिंग एग्जाम भी था बीच में उसे उस जॉब का, तो कई सारी चीज़ों के कारण मेरा जो CGL की तैयारी थी वो बीच में कुछ कुछ इधर उधर हो गई थी। बट ठीक है, सी एच एस एल नाइनटीन मेरा अच्छा गया और मैं एक सौ पचासी मार्क्स लेके आया दो सौ में से, और सी एच एस एल नाइनटीन की जॉब आ गई, एम टी एस नाइनटीन में भी सिलेक्ट हो गया, LDC में भी सिलेक्ट हो गया। उसके बाद आया टाइम मेरी ग्रेजुएशन हो गई, थर्ड ईयर ग्रेजुएशन हो गई, तो अब मेरे पास चांस था कि यार OFFICER बनने का जो सपना मैंने देखा था उसको साकार करने का। देखो इस बीच में मैंने आपको जैसा कि बताया, मैंने बहुत सारी चीज़ें छोड़ी है, अपने इंजॉयमेंट को छोड़ा है, फंक्शंस में जाना, शादियों में खाना खाने जाना है, कोई भी एक दो घंटे की इधर उधर गपशप करना, फ़ोन कॉल्स पे बात करना, सोशल मीडिया को टाइम, ऐसा कुछ भी मैंने नहीं दिया। मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि आप नहीं दे सकते, बट ठीक है, मैंने अपने आप को एक सपना था कि मेरे अंदर आग थी, जुनून था कि यार मैं मेरे को जॉब लेनी है, वो भी OFFICER वाली जॉब लेनी है CGL, तो उसके लिए मेरे को कुछ तो अलग करना पड़ेगा, कुछ अलग चीज़ें करनी पड़ेगी, कुछ अलग मेहनत करनी पड़ेगी, तो उसके लिए मैं बहुत कमिटेड था। तो उस टाइम क्या हुआ कि जब CGL का फॉर्म आया, ग्रेजुएशन मेरी हो गई, तो मुझे लगा कि हाँ चलो अब तो आ गया हमारे पास मौका, और वो मौका जिसका मैं दो साल से वेट कर रहा था कि CGL की एग्जाम मैं दे लूँ। तो उससे पहले क्योंकि जॉब में था तो वहाँ पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, क्योंकि मेरा सपना cgl officer बनना था। तो उस जॉब से मैंने क्या कि जब CGL प्री की एग्जाम थी दो हज़ार बीस, CGL प्री की एग्जाम दो हज़ार इक्कीस में हुई थी अगस्त में, तो मैंने एक महीने पहले जब CGL प्री था उससे जस्ट एक महीने पहले मैंने वहाँ से छुट्टी ले ली और आ गया अपने घर, क्योंकि मेरे को पढ़ना था। तो वहाँ से छुट्टी लेके मैं घर आ गया और उसके बाद प्री एग्जाम दिया, प्री अच्छा गया, एक सौ छिहत्तर मार्क्स आए दो सौ में से। देखो ये मार्क्स शायद और ज़्यादा हो जाते हैं अगर मैं उस जॉब में नहीं जाता, बट ठीक है, जब जॉब होती है तो हमें जाना भी होता है और हमारे फ्यूचर के लिए हमें सोचना भी पड़ता है कि यार जॉब लगी है तो जाएंगे। तो वहाँ गया और जॉब में तो थोड़ा टाइम मैनेज करना मुश्किल हो गया था, पढ़ना मुश्किल हो गया था, बट फिर भी ठीक है, मैं आया घर पे और मैंने एक महीने पढ़ के अपना जो CGL प्री है उसमें अच्छा स्कोर कर लिया। उसके बाद मेंस दिया, मेंस के लिए भी बहुत अच्छी मेहनत की, दिन रात मेहनत की और मेंस में भी हो गया। और पहले अटैम्प्ट में ही मैंने जो है ASO C S S जो पोस्ट है छियालीस सौ ग्रेड पे की, वो पोस्ट ले ली। अब इस बीच में जब पहला अटैम्प्ट में आप ये करते हो ना तो लोगों को आश्चर्य भी होता है। अब देखो जब आप इतनी मेहनत करते हो ना अपनी तैयारी को लेके, तो आपको घर वालों का सपोर्ट भी मिलता है। और मैं तो करूँ बाहर वाले जो आप कहते हैं ना, बाहर वाले गली वाले आलोचना करते हैं ऐसा कुछ, तो बाहर वालों का सपोर्ट भी आपको मिलता है जब आप इतनी मेहनत करते हो। गली वाले भी कहते हैं यार ये तो कुछ करेगा, क्योंकि अलग आप दिखने लग जाते हो, आपके ट्रेट्स दिखने लग जाते हैं, आपको आप पर जो है घर वालों का विश्वास भी हो जाता है कि यार, क्योंकि हमारा समर्पण जो होता है ना एग्जाम के प्रति, कि हम वो सब घूमने जा रहे हैं, हम कह रहे हैं कि नहीं मैं घर पे बैठ के पढ़ूंगा, वो सब कुछ कहीं जा रहे हैं एंजॉय करने, हम कह रहे हैं कि नहीं मैं ये रहूँगा, तो वो सब चीज़ें जब देखते हैं, मेरा जो समर्पण था वो अलग था और मैं चीज़ों को बहुत बेस्ट वे में करना चाह रहा था। मैं सोच रहा था कि यार कोई भी कमी मैं ना छोड़ूँ अपनी तरफ से कि मेरा सिलेक्शन थोड़ा ना हो या ऐसी कुछ चीज़ें अनहोनी हो। तो मैंने अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से मेहनत की, बहुत अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को सेट किया और मतलब कहीं भी कोई मैंने अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी थी। तभी मैं कहता हूँ कि अगर आप पहले अटैम्प्ट में selection ले रहे हो ना, इसका मतलब है कि आपने बहुत सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज वे में किया, कोई अपनी तरफ से कमी नहीं छोड़ी और आपने कई सारी चीज़ों को अवॉइड किया, अपने इंजॉयमेंट को अवॉइड किया, तब जाके आप पहले अटैम्प्ट में selection लेते हो। अब मैं ये भी आपको कहूँगा कि देखो होता है कि इंजॉयमेंट, तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप पहले अटैम्प्ट में selection लो लोगे तो आपका जो बाकी टाइम है ना, जो तीन चार अटैम्प्ट वाले लोग करते हैं, अगर तीन चार अटैम्प्ट में आप अंडर हंड्रेड रैंक भी ला रहे हो तो उससे अच्छा तो यही है ना कि आप पहले अटैम्प्ट में ही एक इतनी अच्छी पोस्ट ले लोगे, आपको दूसरा अटैम्प्ट देना ही ना पड़े। तो कई सारी चीज़ें हम बचा सकते हैं, अपना टाइम उस टाइम इंजॉयमेंट में दे सकते हैं कि अगर हमने पहले अटैम्प्ट में selection ले लिया तो अब अगर आप एक साल अच्छे से मेहनत कर लेते हो, बाकी सारी चीज़ों को अवॉइड करके, सोशल मीडिया को अवॉइड करके, फ़ोन कॉल्स को अवॉइड करके, तो आप जो है वो चीज़ें कर सकते हो। तैयारी डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, मतलब मूल मंत्र ये था। तो कभी भी मैंने चीज़ों को जो है वेस्ट नहीं किया, टाइम को वेस्ट नहीं किया और अपनी पढ़ाई पे हमेशा फोकस्ड रहा हूँ। तो अपने आप को मोटिवेशन करने के लिए, अपने आप को मोटिवेटेड रखने के लिए कई सारे स्लोगन बनाता था कि इस बार CGL पार, इस बार मैथ्स में पचास में से पचास पार, ऐसा कुछ भी स्लोगन अपने आप को मोटिवेशन देने के लिए बनाता रहता था। मतलब मैं ये कहता हूँ हमेशा आपको भी कि कोई दूसरा व्यक्ति आपको आके मोटिवेट नहीं करेगा कि यार तू इतना अच्छा है, तू ये कर सकता है, वो कर सकता है। मोटिवेट भी आपको अपने आप को खुद ही रखना पड़ेगा और उसके लिए आप अगर आप अपने आप को मोटिवेट रखोगे तो इसका मतलब है कि आप पॉजिटिव वाइब्स है आप में, आप सच में कुछ करने वाले हो आगे, आप सच में कुछ टारगेट आपने अच्छा ले रखा है, सच में आप में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सच में टारगेट को अचीव करने में सहयोग देगी, हेल्प करेगी। तो आपको जो है अपने आप को जो है पॉजिटिव वाइब्स में हमेशा रखना है, हमेशा अपने आप को पॉजिटिव रखना है, मोटिवेटेड रखना है कि यार मैं कर लूँगा, अगर मैं थोड़ा सा और एफर्ट लगाऊंगा तब कर लूँगा, मैं थोड़ी सी और मेहनत करूँगा, थोड़ी सी और चीज़ों को सही करूँगा तो मैं कर लूँगा। अगर ये अप्रोच आपके रहेगी ना तो आप डेफिनेटली जो है वो success ले लोगे। बट अगर आप खुद पे ही विश्वास नहीं रखोगे कि यार मेरा क्या होगा, ऐसी चीज़ें सोचोगे कि मेरे दो सौ दस ही आ रहे हैं, दो सौ बीस आ रहे हैं, अगर दो सौ दस आ रहे हैं तो सोचो ना कि मैं नेक्स्ट टेस्ट में दो सौ बीस लाऊंगा, फिर दो सौ तीस लाऊंगा। मैं अपने आप को मतलब अपने आप को बूस्ट करो कि खुद ही बूस्ट करो, कोई दूसरा आके थोड़ी ना कहेगा कि यार आज तुम्हारे एक सौ अस्सी आ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम और थोड़ी सी मेहनत करो तुम्हारे आ जाएंगे। कोई दूसरा आके नहीं कहेगा। तुम खुद को खुद मोटिवेट रखो कि यार मेरे को तो करना है और मैं करके ही छोड़ूंगा। अब होगा कैसे? होगा ऐसे कि मैं जो भी कमी है मेरी मैं इंप्रूव करूंगा, मैं टेस्ट में देखूंगा कि मेरे कहाँ गलत है, मैं अपनी पढ़ाई में देखूंगा कि मेरे कौन से टॉपिक वीक है और उसके बाद इंप्रूव करके वापस आऊँगा, वापस टेस्ट दूंगा और अगले टेस्ट में मैं जरूर मार्क्स बढ़ाऊंगा। अगर अगले टेस्ट में फिर से कम आ गए तो फिर से मैं आऊँगा, वापस लड़ूंगा, वापस मार्क्स बढ़ाऊंगा। ये अप्रोच रखो, तब जाके आप डेफिनेटली एक सौ अस्सी से दो सौ दस आओगे, दो सौ दस से दो सौ चालीस जाओगे, दो सौ चालीस से दो सौ सत्तर और फिर तीन सौ भी जाओगे। तो ये अप्रोच आप में होनी चाहिए, पॉजिटिव चीज़ें होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि मैं अगर जिस लेवल पर हूँ मुझे उससे अलग लेवल पर जाना है तो मेरे को कौन सी चीज़ें अच्छी करनी पड़ेगी, आपको ये पता होना चाहिए। और ये पता तभी चलेगा आपको जब आप अपनी आंखें खोलोगे। अभी आप यही सोचते हो कि आपको कोई और आके बताएगा कि यार ये पढ़ ले, वो कर ले, टेस्ट में इतना कर ले, हर चीज़ में आपको स्ट्रेटेजी चाहिए होती है, तो वो चीज़ें आप अवॉइड करो। कुछ अपने आप से भी रखोगे यार मेरे को ये चीज़ें यहाँ अगर गलती है तो मैं अपने आप को समझ सकता हूँ बेस्ट वे में कि मेरी यहाँ कमी है तो मैं इसको ऐसे कर लूँगा बाकी चीज़ें ऐसे कर लूँगा तो सब चीज़ें अच्छी हो जाएगी। और ये सब चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, आपको खुद ही डिसाइड करनी है। तो अपने आप को मोटिवेटेड रखो, पॉजिटिव वाइब्स में रखो, अपने जो टारगेट है उसके प्रति पूरा पूरा समर्पित रखो कि मेरे को करना है और कैसे भी करना है, और उसके लिए मेरे को जितने भी चीज़ें करनी पड़ेगी सही मैं करूँगा और अंत में ज़रूर मैं सफल होऊंगा। तो ये सब चीज़ें आपको ज़रूर सोचनी है, अपने माइंड में रखना है, पॉजिटिव वाइब्स रखनी है। और उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ चीज़ें जो है मैंने आज जो बताया उससे भी समझने को मिली होगी कि यार सफलता जो मिलती है तो उसमें क्या स्पेशल होता है। आप सोचते हो ना कि यार सफल हुआ है कोई व्यक्ति तो उसमें कुछ तो अलग हुआ होगा, बट मैं ये कह रहा हूँ कि पहले अटैम्प्ट में अगर आपको सिलेक्शन लेना होता है ना तो आपको कुछ तो अलग करना ही पड़ेगा। मैं कह रहा हूँ पहले अटैम्प्ट में सिलेक्शन लेने के लिए, बीस की उम्र में सरकारी नौकरी लेने के लिए, जब आप चाहते हो कि आप ऐसी चीज़ें करो, ऐसे मार्कअप सेट करो समाज के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने परिवार में, अपने रिश्तेदारी में, तो उसके लिए आपको कुछ कुछ चीज़ें तो अलग करनी पड़ेगी जो शायद उन्होंने नहीं की होगी, जो अभी सिलेक्ट नहीं है या कुछ चीज़ें ख़राब कही है उन्होंने तभी तो सिलेक्ट नहीं है ना। तो उन चीज़ों को इंप्रूव करने की कोशिश करो, अपने आप को थोड़ा सा फ्रंट में लाओ कि मैं कुछ भी चीज़ें जो भी मेरी कमी है मैं उनको दूर करूँगा, फिर एग्जाम में जाऊँगा, फिर लड़ूंगा और फिर ज़रूर सिलेक्ट होऊंगा। तो कुछ ऐसी चीज़ें करोगे तब आप डेफिनेटली जो है वो सिलेक्ट हो जाओगे और कई सारी चीज़ें होगी आपके साथ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको कुछ अच्छी चीज़ें ज़रूर सीखने को मिली होगी। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। बाय बाय दोस्तों।